अब हम पढ़ेंगे परिमेय संख्याओं के बारे में, जिसे हम अंग्रेजी में Rational Numbers कहते हैं। एक परिमेय संख्या ऐसी संख्या है जिसे p बाय क्यू के रूप में लिखा जा सकता है, जहां p और q पूर्णांक है और q शून्य के बराबर नहीं है। इन संख्याओं को हम इंग्लिश अल्फ़ाबेट के लेटर कैपिटल Q से दर्शाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि परिमेय संख्या q बराबर one by two, two by four, minus three by eleven इत्यादि। क्या हम कह सकते हैं कि माइनस पच्चीस एक परिमेय संख्या है? जी हाँ, क्योंकि माइनस पच्चीस को हम माइनस पच्चीस बटे ए के फॉर्म में लिख सकते हैं। यहाँ पर माइनस पच्चीस बराबर पी, वन बराबर क्यू है। इसका मतलब यह पी बाय क्यू की फॉर्म में है, इसलिए यह एक परिमेय संख्या है। चलिए कुछ संख्याएं देखते हैं, क्या इनमें कुछ समानता है? सिंप्लीफाई करने पर हम कह सकते हैं कि सभी संख्याएं एक समान हैं। ऐसी संख्याओं को तुल्य परिमेय संख्या कहा जाता है और अंग्रेजी में इसे इक्विवेलेंट Rational Numbers. चलिए अब एक प्रश्न देखते हैं कि दिया गया कथन सत्य है या असत्य। प्रश्न कुछ इस प्रकार है, प्रत्येक पूर्ण संख्या एक प्राकृतिक संख्या होती है। क्या ये सत्य है या असत्य? यह एक असत्य वाक्य है क्योंकि शून्य एक पूर्ण संख्या है लेकिन यह प्राकृतिक संख्या नहीं है। दूसरा प्रश्न, क्या प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या होती है? जी हाँ, क्योंकि प्रत्येक पूर्णांक m को m बटे वन के रूप में लिखा जा सकता है और इसलिए यह एक परिमेय संख्या है। तीसरा प्रश्न, क्या प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्णांक होता है? जी नहीं। उदाहरण के लिए एक परिमेय संख्या दो बटे सात पूर्णांक नहीं है। ध्यान दीजिए, किन्हीं भी दिए गए दो परिमेय संख्या के बीच अपरिमित रूप से अनेक परिमेय संख्या होती है। तो इसका प्रूफ देखते हैं। प्रश्न कुछ इस प्रकार है, एक और दो के बीच में परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। एक को हम दस बाय दस के रूप में भी लिख सकते हैं और दो को हम बीस बाय दस के रूप में। इसी तरह हम इन दोनों संख्याओं को परिमेय संख्या के स्टैंडर्ड रूप में परिवर्तित कर दिया है। अब हमारे लिए इन दोनों के बीच परिमेय संख्या ज्ञात करना आसान हो गया है। तो एक और दो के बीच परिमेय संख्याएं होंगी ग्यारह बटे दस, बारह बटे दस, तेरह बटे दस से लेकर उन्नीस बटे दस तक।
और उसी प्रकार एक को हम सौ बटे सौ के रूप में लिख सकते हैं और दो को हम दो सौ बटे सौ के रूप में लिख सकते हैं। तो एक और दो के बीच में परिमेय संख्या होंगी एक सौ एक बटा सौ, एक सौ दो बटा सौ से लेकर एक सौ निन्यानवे बटा सौ तक। इसी प्रकार एक और दो के बीच अनंत परिमेय संख्या हो सकती हैं। चलिए तब ये प्रश्न हल कीजिए। तीन बटा पाँच और चार बटा पाँच के बीच पाँच परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। वीडियो को रोकें और इस प्रश्न को खुद से हल करने का प्रयास करें। चलिए अब इसका हल देखते हैं। हल कुछ इस प्रकार है। तीन बटा पाँच को हम तीस बटा पचास के रूप में लिख सकते हैं और चार बटा पाँच को हम लिख सकते हैं चालीस बाय पचास के रूप में। तो हम कोई भी पाँच परिमेय संख्या ले सकते हैं, जैसे इकतीस बटा पचास, बत्तीस बटा पचास से लेकर पैंतीस बटा पचास तक। इसे अपनी कॉपी में लिख लें। यही हमारा उत्तर है। धन्यवाद।